नमस्कार साथियों, डिक्टेशन अस्सी सब्द प्रतिमिनट की गति से बोली जाएगी जो ठीक पांच सेकिन बाद स्टार्ट होगी भारतिये विमानन कम्पनिया इतने बुरे हालात में हैं कि अब उनके अपने बल्बूते पर खड़े होने का सामर्थ है नहीं बचा है विराम रही सही कसर कोरोना की महामारी ने पूरी कर दी विमानन कम्पनियों ने अपने करमचारियों की छटनी कर दी विराम खर्चे में कटोती की गई और कम्पनियों को पीडा दायक फैसले लेने पड़े विराम यह सेक्टर पहले से ही घाटे में था और लोगडाउन के चलते अधिकांस एयरलाइन्स की जम्मापूंजी को खतम कर दिया है विराम अभी आगे भी इस्तती सामान्य होने की कोई उमीद नहीं है विराम लोगडाउन के दोरान जमीन पर खड़े एयरक्राफ्ट के रख रखाओ में बहुत अधिक लागत आई है विराम ऐसे में किया तो क्या किया जाए विराम पैरा इसी बीच देश में विमानन सुरक्षा रेटिंग में सुधार लाने और नागर विमानन महानिदे साले जी जी सी ए सहित अन्य नियामक संस्थानों को वैद्धाने दरजा देने वाले वायू यान संसोदन विधेयक 2020 को संसत की मंजूरी मिल गई विराम विपक्ष के कड़े विरोध के बावजूद सरकार ने इसे पास करा लिया है विराम राज्यसभा में विधेयक पेश करते हुए केंद्री है उडियन मंत्री हरदीप सिंग पुरी ने कहा कि विधेयक का जरूरी हिस्सा दीजी सी ए ब्यूरो अफ सिविल एवियेशन सिक्योरिटी और एयरक्राफ्ट एक्सिडेंट इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो को वैद्ध सित्तानिक दर्जा देना है विराम इन संस्तानों को ज्यादा प्रभावसाली बनाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा तीनों नियामकों के लिए एक महानी देशक की न्युक्ति का प्रावधान किया गया है विराम पैरा विध्यक में नए नियमों के उलंगन के लिए कठोर दंड के तोर पर जुर्माना रासी 10 लाग से भड़ा कर एक करोड रुपए करने का भी है विराम इसके विध्यक के साथ ही हवाई अड़ों के प्रसस्त होने के संकेत भी मिले हैं विराम हरदीप सिंग पुरी ने इसपस्ट किया की 2006 में मुंबई और दिल्ली जैसे हवाई अड़ों का निजी करन हुआ विराम इसके बाद भारतिये हवाई अड़ा प्राधी करन को 29,000 करोड रुपए मिले विराम इससे ने सिर्फ इन दो हवाई अड़ों बलकी देश के अन्य हवाई अड़ों के आधार भूत धाचे को विक्षित करने में मदद मिली विराम फिलहाल देश में 109 हवाई अड़े परिचारन में हैं विराम अगले पांच वर्सों में 100 अत्रिक्त हवाई अड़े निर्मित किये जाएंगे विराम पैरा अब जबकी रेलवे निजी करन की और तेजी से अग्रसर राज्या सरकारे भी परिवहन सेवाओं का निजी करन कर चुकी है तो फिर हवाई अड़ों का संचालन निजी हातों में सोपन का निर्न अनुचित नहीं है विराम एर इंडिया के निजी करन की द्रिष्टी से नहीं बलकि साथजार करोड के बकाया रिन और उसे खतम करने के उद्देश्य से ही देखा जाना चाहिए विराम लेकिन देश की सारजनिक कंपनियों का अंधा दुन निजी करन पर भी रूप से मंधन करना होगा विराम विमानन सेक्टर का कहना है कि जिस तरह से वंदे भारत मिशन में तमाम प्रवासी भारतियों की घर वापसी एयर इंडिया के कारण ही संभव हो पाई है विराम एयर इंडिया का वंदे भारत मिसन काफी सफल रहा है विराम केंद्र सरकार यदि चाहे तो एर इंडिया के मूल स्वरूप में बदलाओ कर सकती है परन्तु एर इंडिया को बेचे नहीं विराम यह भी देखा जाना चाहिए कि निजीकरन या वीनिवेश प्रिकरिया से भारत को अब तक कितना लाब हुआ है विराम अगर निजीकरन से आधुनिक्तम त्रेने उपलब्द हो रही हैं यात्रियों की सुविद्धाउं में बढोत्री होती है तो निजीकरन का विरोध नहीं होना चाहिए विराम इसी तरह वायू यान संसोधन विधेक से सकारात्मक बदलाव आते हैं तो इसका स्वागत किया जाना चाहिए विराम इस पर भी नजर रखी जाने चाहिए कि PPP Model हवाई अड़े विक्षित करने के नाम पर एनियमित्ताएं नहीं हो विराम हवाई अड़ों के बुनियादी धाचे को मजबूत बनाने तथा हवाई सेवाओं का विस्तार करने के लिए काया कल्प करने की जरूरत है विराम पैरा भारत का विमानन छित्र अगले दो साल में अमेरिका और चीन की बाद दुनिया का तीसरे नंबर का छित्र होज जाएगा विराम सरकार हवायात्रा को सुरक्षित और सुलब बनाना चाहती है विराम साथ ही यह सुनिश्चित करना चाहती है की यात्रियों की सुरक्षा में किसी तरह का कोई समझोता ने हो विराम इस वर्ष के अंत तक सामान्य रूप से उड़ानों का संचालन सुरू होने की उमीद है विराम पांच वर्सों में हवाई यात्रियों की संख्या दोगनी हो चुकी है विराम देश में एरपोर्ट के निजी करन की सुरुवात भाजपा के ही नेतरत वाली अटल सरकार के समय हुई थी विराम मोधी सरकार ने तीन हवाई अड़ों का संचालन निजी हातों में सोपा है विराम पैरा विमानन कम्पनियों के वैस्विक संग के मुख्य अर्थ सास्तरी ब्रायन पियर्स ने हवाई अड़ों के निजी करन के पहले और बाद में अंतर का पता लगाने के लिए एक अध्यन कराया था इसमें भारत सहित दुनिया के 90 हवाई अड़ों को सामिल किया गया विराम अध्यन में कहा गया कि निजी करन के बाद हवाई अड़े की परिचारन कुसलता में भी जादा सुधार नहीं हुआ जबकि प्राइवेट कम्पनियों का मुनाफा बढ़ता गया विराम देश में सस्ती उडान योजना भी सफल नहीं हुई विराम निजी कम्पनिया इस योजना पर पूरी तरह खरी नहीं उत्री विराम ATF पर GST की वज़े से किराय में कमी नहीं आई विराम पैरा विमानन सेक्टर को फिर से मजबूत करने के लिए सरकार पूरी नजर रखनी होगी ताकि इस चित्र में बदलाव का प्रभाव सकारात्मक ढंग से पड़े विराम बविश्य में कोरोना महामारी की इस्तिती के सामन्य होते ही यात्रियों की संख्या में बड़ोत्री होगी और उड़ाने भी बढ़ानी पड़ेगी विराम दन्यवाद साथियों